हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है DrKtv पर। मैं हूं आपका दोस्त Dr.Kanhaiya, Bikaner Rajasthan से, मनोचिकित्सक, साइकेट्रिस्ट, काउंसलर, सेक्सोलॉजिस्ट और डी एडिक्शन स्पेशलिस्ट। दोस्तों, आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि जो डर होता है, किसी भी प्रकार का जो फियर होता है, फोबिया होता है, उसकी क्या दवा होती है, उसका क्या ट्रीटमेंट होता है, उसका क्या इलाज होता है, क्या वास्तव में कोई दवा होती भी है या नहीं होती, या दवा किस तरह से और कितने हिस्से में काम करती है डर का। अगर हम पूरी तरह से डर से बाहर आना चाहते हैं तो हमें किस तरह से उसका ट्रीटमेंट करना होता है। दोस्तों, किसी भी प्रकार का डर हो, चाहे वो सोशल फोबिया हो, मतलब सोशल जो सिचुएशंस है उसके अंदर फियर लगता हो, चाहे वो पैनिक हो, किसी भी प्रकार की बीमारी का डर हो, कैंसर का डर हो, हार्ट अटैक का डर हो, लकवे का डर हो या कोरोना का डर हो, या स्टेज का फियर हो, स्टेज का फोबिया हो, या एग्जाम का फोबिया हो, या फिर इंटरव्यू का फोबिया हो, या फिर ट्रैवलिंग का फोबिया हो, किसी भी प्रकार का जो फोबिया, जो फियर है, जो डर है, उसके दो कंपोनेंट होते हैं। पहला जो कंपोनेंट है वो होता है उसका साइकोलॉजिकल कंपोनेंट। साइकोलॉजिकल कंपोनेंट का मतलब क्या है, हमारे दिमाग के अंदर जो रॉन्ग कॉग्निशंस बन जाते हैं, मतलब किसी भी पर्टिकुलर सिचुएशन, पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट या किसी भी पर्सन से जो हमें डर लग रहा है, उसके लिए हमारे दिमाग के अंदर जो सोचने समझने का तरीका है वो गलत तरीके से इंस्टॉल हो जाता है। ये जो रॉन्ग कॉग्निशंस है, ये कॉग्निशंस हमारे अंदर फिजियोलॉजिकल रेस्पॉन्स क्रिएट करता है। वो जो फिजियोलॉजिकल रेस्पॉन्स है वो क्या होता है, जैसे आपकी हार्ट बीट का तेज हो जाना, ये जब भी आप डर लगता है, जब भी घबराहट होती है, उस समय आपकी हार्ट बीट तेज हो जाती है, आपकी जो सांस की गति है उसका तेज हो जाना, रेस्पिरेटरी रेट का तेज हो जाना, जिसकी वजह से शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ होने लग जाता है, कई बार खींच खींच के सांस भी लेना पड़ता है, और हमारी बॉडी के जो पेरिफेरल ऑर्गन्स हैं उसके अंदर ब्लड फ्लो बढ़ जाता है और शरीर के अंदर एक टेंशन या तनाव की स्थिति पैदा हो जाती है। ये जो फिजियोलॉजिकल रेस्पॉन्स है और पहला जो साइकोलॉजिकल जो पार्ट है इसका, डर के दो कंपोनेंट मैंने आपको बताए। सबसे पहला कॉग्निशन वाला पार्ट, साइकोलॉजिकल कंपोनेंट, और दूसरा है फिजियोलॉजिकल कंपोनेंट। अब दोस्तों, जो मेडिसिन हम यूज करते हैं, जो दवा हम यूज करते हैं, वो दवा फिजियोलॉजिकल जो रेस्पॉन्स है, फिजियोलॉजिकल जो कंपोनेंट है डर का, उसके ऊपर काम करती है। मतलब आप कोई भी दवा जो यूज करते हो वो आपकी हार्ट बीट को कम कर देती है, हार्ट बीट को नॉर्मल कर देती है, रेस्पिरेशन को भी नॉर्मल कर देती है और जो ब्लड फ्लो है उसको भी नॉर्मल कर देती है। लेकिन जब तक आप दवा यूज कर रहे होते हो तब तक आपका फिजियोलॉजिकल जो रेस्पॉन्स है वो सप्रेस्ड रहता है, क्योंकि जो फिजियोलॉजिकल जो रेस्पॉन्स है इसका रूट कॉज क्या है, आपके सोचने समझने का तरीका, आपके जो रॉन्ग कॉग्निशंस बने हुए हैं, जो रॉन्ग थॉट्स क्रिएट हुए हुए हैं, जो आपके सबकॉन्शियस माइंड के अंदर रॉन्ग पैटर्न्स बने हुए हैं, जिसके कारण रॉन्ग बिलीफ आपके बने हुए हैं, उसकी वजह से आपकी बॉडी के अंदर ये फिजियोलॉजिकल रेस्पॉन्स क्रिएट हो रहा है। तो हम जब तक दवा यूज कर रहे होते हैं तब तक ये सप्रेस्ड रहता है। यही वजह है कि बहुत सारे लोग ये बोलते हैं कि सर जब तक हम दवा यूज कर रहे होते हैं तब तक तो हमें घबराहट नहीं होती, तब तक तो हमें डर नहीं लगता, तब तक तो ठीक रहता है।
या फिर कई लंबे टाइम तक जब हम दवा यूज कर लेते हैं तो उसमें दवा भी काम करना बंद कर देती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जब तक आप दवा यूज कर रहे हो फिजियोलॉजिकल जो कंपोनेंट है वो सप्रेस्ड रहता है, लेकिन जिस वजह से ये फिजियोलॉजिकल कंपोनेंट क्रिएट हो रहा है वो वजह ठीक नहीं हो रही, वो है हमारा कॉग्निशन, सोचने समझने का तरीका। अब डे टू डे लाइफ के अंदर सिचुएशंस होती रहती है हमारे आसपास जिससे डर पैदा होता है। धीरे धीरे हमारे कॉग्निशंस स्ट्रांग होते चले जाते हैं। हम जब अपने कॉग्निशंस के ऊपर वर्क नहीं करते तो कॉग्निशंस स्ट्रांग होते चले जाते हैं और इन स्ट्रांग कॉग्निशंस की वजह से स्ट्रांग फिजियोलॉजिकल रेस्पॉन्स क्रिएट होता है। स्ट्रांग फिजियोलॉजिकल रेस्पॉन्स जब क्रिएट होता है तो जो मेडिसिन हम ले रहे होते हैं, जो दवा हम ले रहे होते हैं, वो दवा उसको दबा नहीं पाती, और जब दबा नहीं पाती तो दवा का असर कम हो जाता है। तो अगर हम चाहते हैं कि हम डर को पूरी तरीके से खत्म करें तो आप जो मेडिसिन यूज कर रहे हैं उस मेडिसिन के साथ-साथ जो कॉग्निशंस है, जो डर का रूट कॉज है, उस कॉग्निशन को करेक्ट करें। जैसे मान लीजिए कि एक स्टूडेंट है, वो स्टूडेंट जो है वो दो बार किसी एग्जाम के अंदर फेल हो गया, दो बार मान लीजिए वो इंटरव्यू के अंदर फेल हो गया, वो तीसरी बार जब इंटरव्यू देने जा रहा है तो उसके दिमाग में ये कॉग्निशन बना हुआ है कि यार मैं पहले भी फेल हो गया, अब मैं जो इंटरव्यू दे रहा हूं मैं उसमें भी पास नहीं हो पाऊंगा, पहले फेल हो गया इसका मतलब मैं अभी भी फेल हो जाऊंगा। यहां पर उसने जनरलाइज कर दिया, जो अपने पास्ट एक्सपीरियंस है उस एक्सपीरियंस को जनरलाइज कर दिया नई सिचुएशन के अंदर। अब जब उसने जनरलाइज कर दिया, उस जनरलाइजेशन के कारण उसको डर लगने लग गया कि इसके अंदर भी आउटकम उसको कुछ भी नहीं लग, मिलेगा। अब उस आउटकम की वजह से उसका जो फिजियोलॉजिकल रेस्पॉन्स फियर हो रहा है उसके कारण उसने दवा खाई और वो जो दवा है वो उसके फिजियोलॉजिकल रेस्पॉन्स को तो कम कर देती है, लेकिन उसका जो रॉन्ग कॉग्निशन बना वो उस कॉग्निशन को करेक्ट नहीं करती। तो यहां पर ये जो रॉन्ग कॉग्निशन क्रिएट हुआ है वो लर्निंग के कारण क्रिएट हुआ है। पास्ट दो रॉन्ग एक्सपीरियंस हो गए, उसकी वजह से ये एक नया कॉग्निशन क्रिएट हो गया। अगर हम चाहते हैं कि इस चीज से बाहर निकले तो हमें कॉग्निशन के ऊपर भी वर्क करना पड़ेगा, थॉट प्रोसेस के ऊपर भी वर्क करना पड़ेगा। थॉट प्रोसेस के ऊपर वर्क करने के लिए एक थेरेपी यूज होती है जिसको सीबीटी बोलते हैं, कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी। इसके मैंने 12-13 वीडियोस अपलोड कर रखे हैं, आप उन वीडियोस को देख सकते हैं और उन वीडियोस के थ्रू अपनी जो प्रॉब्लम है उस प्रॉब्लम से रिलेटेड आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। अन्यथा हम लोग इसके लाइव सेशंस भी ऑर्गेनाइज करते हैं, तो आप उन सेशंस के अंदर भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप किसी भी प्रकार के डर को दूर करना चाहते हो तो उसके अंदर जो मेडिसिन है वो फिजियोलॉजिकल रेस्पॉन्स को ठीक करती है, लेकिन उसका फियर का जो साइकोलॉजिकल कंपोनेंट है वो कंपोनेंट मेडिसिन ठीक नहीं करती, क्योंकि ऐसी कोई भी दवा नहीं आती जो हमारे दिमाग में किसी भी प्रकार के थॉट को इंस्टॉल कर दे। ऐसी कोई भी दवा नहीं आती जो हमारे दिमाग में कोई नया विचार डाल दे। विचार तो लर्निंग से ही आता है, सीखने से ही आता है। अगर प्रॉपर तरीके से सीखा जाए तभी दिमाग के अंदर विचार आएगा। तो उसके लिए आप सीबीटी की प्रैक्टिस करें। तो डर का जो ट्रीटमेंट है मेडिसिन और साथ में जो साइकोलॉजिकल जो ट्रीटमेंट है कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी, आप सीबीटी की इंडिविजुअल प्रैक्टिस करके भी आप फियर से बाहर आ सकते हैं। जो सीबीटी का जो पार्ट है, साइकोथेरेपी का जो पार्ट है, वो धीरे-धीरे वर्क करता है।
धीरे धीरे उसके अंदर इंप्रूवमेंट आता है, लेकिन जो इंप्रूवमेंट आता है वो परमानेंट इंप्रूवमेंट आता है, क्योंकि आपके जो रूट कॉज है वो रूट कॉज एकदम ठीक हो रही है, जो जड़ है वो एकदम ठीक हो रही है। जड़ अगर ठीक हो जाए तो उसका जो फिजियोलॉजिकल कंपोनेंट है वो तो अपने आप ही ठीक हो जाएगा, मतलब अब अपने को दवा खाने की जरूरत नहीं है, ना आज जरूरत पड़ेगी ना हमारे फ्यूचर में कभी दवा खाने की हमें जरूरत पड़ेगी, अगर हम रूट कॉज को प्रॉपर तरीके से ट्रीट कर लें, उसको ठीक कर लें। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, ये जानकारी पसंद आई होगी। नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। और अब तक यदि आपने मेरे यूट्यूब चैनल DrKtv को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज उसे सब्सक्राइब करें ताकि मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।